अस्सलाम वालेकुम, welcome to my brand new recipe. तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक मज़ेदार सी रेसिपी जो कि है चिकन पॉपकॉर्न, वो भी KFC style में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना। तो इधर मैंने ले लिया 500 ग्राम बोनलेस चिकन जो कि स्ट्रिप्स में कट करी हुई है। फिर इसमें मैंने शामिल किया है one spoon vinegar, one spoon red chilli sauce, two spoon soya sauce, one spoon hot sauce. फिर इसमें शामिल करेंगे one spoon garlic paste, salt as per taste, तकरीबन वन स्पून है सॉल्ट। इसमें शामिल करेंगे one teaspoon black pepper, two teaspoon red chilli flakes. Chilli flakes आपके टेस्ट के हिसाब से आप ऐड कर सकते हो। सारी चीज़ें हमने ऐड कर दी है, सॉसेस भी ऐड हो गए हमारे। तो इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे मैरिनेट करके रख देंगे तकरीबन एक घंटे के लिए। आप लोग चाहो तो आप लोग इसे ज़्यादा देर के लिए भी मैरिनेट कर कर रख सकते हो। मैं इधर सिक्सटी मिनट्स के लिए रख रही हूँ। एक बाउल ले लेंगे, उसमें हम शामिल करेंगे टू कप मैदा, ऑल पर्पज़ फ्लावर, और फिर इसमें हम ऐड करेंगे वन स्पून सॉल्ट। दोनों चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सिक्सटी मिनट्स हो गई है, हमारी चिकन अच्छे से मैरिनेट हो गई है और जो हमने फ्लावर रेडी किया था सॉल्ट के साथ मिक्स करके वो भी रेडी है। और इधर मैंने एक बाउल में ले लिया है चिल्ड कोल्ड वाटर। अब हम चिकन लेंगे और इसे अच्छे से मैदे में कोट करेंगे और देखिए सारी साइड्स को अच्छे से कवर करेंगे और फिर इसे हम कोल्ड वाटर में डिप करेंगे। और अब हम दोबारा से इसे तुरंत मैदे में इस तरह कोट करेंगे और इस तरह करोगे तो इससे लच्छे चिकन के अच्छे से खिल कर आएंगे और अच्छे से क्रिस्पी चिकन हमारी बनेगी। कोल्ड वाटर हमने इसलिए यूज़ किया है ताकि हमारा मैदा अच्छे से चिकन पर कोट हो सके। इसी तरह हम सारी चिकन को रेडी कर लेंगे। सारी चिकन हमारी अच्छे से रेडी हो गई है। तब हम हाई फ्लेम पर चिकन को फ्राई कर लेंगे। एक बार अच्छे से क्रिस्पी टेक्सचर आ जाए बाहर से तो फिर हम फ्लेम को लो कर लेंगे ताकि चिकन भी अच्छे से पक जाए अंदर से। आप लोग देख रहे हैं चिकन कितने मज़े की दिख रही है और इसका गोल्डन ब्राउन कलर आ गया है। तो अब हम इसे निकाल लेंगे। आप लोग इसे ज़रूर बनाइए, बिल्कुल ही KFC style बनती है और आप लोग देख ही सकते हैं कितनी क्रिस्पी और क्रंची दिख रही है हमारी पॉपकॉर्न चिकन। तो इसे ज़रूर बनाइए, इसे मेयोनीज़ के साथ इंजॉय करिए और इफ्तार में बनाना ना भूलिए। रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए and hit the bell icon for daily notification and thank you for watching my recipe.